आप देखेंगे कि मॉम्मीं की छोटी बहुएन घर जाकर अपनी बड़ी बहुएन को बताती इस बार में चोटी बहुएन को मैं उसे नहीं जानती मैं तो कॉल्स से वापिस घज आ रही ती तब उस मेरा रास्ता रोका अब ये सब सुनकर तो बड़ी बेहन के भी रॉंक्ते खड़े हो जाते हैं फ्रेंट्स आप देखेंगी के माया की मावं से कहती है कि मैने गोहर से बाद शियर की थी कि मूमिन यहाँ आया था और ये सुनकर तो माया भी भड़क जाती है कहती है कि आपने कितनी गलती कर दी ये बात oneself गोर से शियर करके इस बात पर माया की मां उसे कहती है मैंने कोई गलती नहीं की मुझे गवर ने कहा तै कि वो üstừa मास्ट को घंडल करेगा मुझे परृशान होने कि जरूरत नहीं माया अपनी माँ से कहती है कि गौर होता को ने मेरे मामलाद को हेंडल करनी वाला माया की माँ से समझाते हुए कहती है बेटे वही तो तुम्हारा संसियर दोस्त है माया कहती है एक बात आप अच्छी तरह समझ लीजिए मेरे और गौर के दरमयान ऐसा कुछ नह जिनाए उसकी कोई ऐमियत है मेरी जिनकी में दूसरी तरफ आप देखेंगे कि फखर आईशा के लिए कड़े लेकर आता है ताकि उसे तुफ़त हाइव देकर अपनी हावास का शिकार कर सके फखर एक नमबर का ठिरकी इनसान है जो आने बहाने से आशी पर ठिरक जानना चात है और फखर की ये बेतकल्फी आशा के साथ उसकी मां को अची नहीं लगती इसलिए उसे रोकती है मगर वो उनकी बात को भी नजर अंदास कर देता है है वे इस सारी सुर्टेहाल के बाए आशी की वालदा मूमिन को घर बलवाती है और कहती है कि तुम मेरी बेटी का हाथ उसकी जिन्दी इस बेड़ी नुआ शक्से बचा लो वो मेरी बेटी के काबिल नहीं है बगर मूमिन कहता है अगर मैं आशी को घर से बगा कर ले गया तो मेरे घर वाले कहीं मूँ दिखाने के लाइक नहीं रहेंगे और नहीं मेरा इसलाम इस बात की जाज़त देता है माया गहर को कहती है कि तुम सर मूमिन को बदनाम करना चाहते हो उनकी रेपोटेशन खराब करना चाहते हो जवाब में गहर कहता है मैं क्यों करूंगा इस बंदे की रेपोटेशन खराब और है कौन वो माया कहती है मैंने तुम्हें पहले ही भी वान किया था और अभी कर र मेरे तालुक के बारे में बहुत अच्छी तरह जानता है तो फ्रिंस क्या मुमीन अब माया के इस इशारे को समझ पाएगा मजीद अब आगे क्या होगा इनका इन्जाम ये सब देखने के लिए हमारे साथ रहे और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें